हेलो स्टूडेंट्स, एक सॉन्ग है जिसका मुझे था इंतजार, जिसके लिए दिल था बेकरार, वो घड़ी आ गई आ गई। कहीं ना कहीं इस गाने का ये लाइन आप सभी के ऊपर बिल्कुल फिट बैठता है। कैसे? रिड्यूस्ड Syllabus को बताने के बाद या आपके Syllabus में जो पोर्शन डिलीट कर दिया गया है, जो अब आपको नहीं पढ़ना है, ये बताने के बाद आप सभी ये जल्दी से जल्दी जानना चाहते हैं कि पैटर्न क्या होगा पेपर का जो हम एग्जाम में देने वाले। तो CBSE ने एक अनाउंसमेंट किया है जिसमें ये बता दिया गया है कि आपका पेपर पैटर्न क्या होगा टर्म वन का। हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं टेंथ क्लास Mathematics के लिए। एग्जाम जो टर्म वन का आपका होने वाला है वह नवंबर दिसंबर में होने वाला है। हम ये पहले से जानते हैं कि जो क्वेश्चंस पूछे जाएँगे वह सभी एमसीक्यू बेस्ड पूछे जाएँगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। 40 क्वेश्चंस होंगे और 10 मार्क्स का इंटरनल असेसमेंट होगा, वो 40 मार्क्स का पेपर हो जाएगा। CBSE ने यह बताया है कि जो आपका पेपर बनेगा वह थ्री पार्ट्स में डिवाइड होगा। पार्ट ए जिसमें 20 क्वेश्चंस होंगे, पार्ट बी उसमें भी 20 क्वेश्चंस होंगे, पार्ट सी जिसमें 10 क्वेश्चंस होंगे। अब 50 क्वेश्चंस आपको टोटल दिए जाएँगे, इसमें से आपको 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। कैसे, सुनते हैं। पार्ट ए जो 20 क्वेश्चंस आपको दिए जाएँगे उसमें से आपको केवल 16 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करने हैं। पार्ट बी के 20 क्वेश्चंस में से भी हमें केवल 16 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करने हैं और पार्ट सी के 10 क्वेश्चंस में से केवल 8 क्वेश्चंस ही हमें अटेम्प्ट करने हैं। ठीक है, तो अब ये तो हमें मिला कि क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट कितने करने हैं। अब थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं कि पेपर का पैटर्न कैसा होगा। जो पार्ट ए के 20 क्वेश्चंस होंगे वो थोड़े से इजी होंगे, वह थोड़े से इजी होंगे, जल्दी आप आंसर उसे, आंसर तक पहुँच जाएँगे, जल्दी सॉल्व कर लेंगे, सॉल्यूशन आपको जल्दी मिल जाएगा। लेकिन जो पार्ट बी के 20 क्वेश्चंस होंगे वह थोड़े से टफ होंगे, वह थोड़े से टफ होंगे। ठीक है, तो आपको अच्छी प्रैक्टिस चाहिए इस बी पार्ट के सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए। पार्ट सी के जो क्वेश्चंस होंगे वो कैसे होंगे जरा देखें। पार्ट सी में दो क्वेश्चंस होंगे और वह दोनों क्वेश्चंस केस स्टडी के होंगे। ठीक है, वह दोनों क्वेश्चंस किसके होंगे? केस स्टडी के होंगे और इन दोनों पर बेस्ड फाइव फाइव क्वेश्चंस बनेंगे। अब जरा समझो, इन दोनों पर बेस्ड क्या होंगे? फाइव फाइव क्वेश्चंस बनेंगे।
दो क्वेश्चंस केस स्टडी के दिए गए, हर एक के फाइव फाइव क्वेश्चंस बने और इन दोनों को मिलाकर आपको एट क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लेना है। कोई जरूरी नहीं है कि इसमें फर्स्ट केस स्टडी में से फोर और सेकंड केस स्टडी में से फोर, ये जरूरी नहीं है। आप अगर चाहें तो फर्स्ट केस स्टडी के पाँच क्वेश्चंस में से आप पांचों को अटेम्प्ट कर लें और दूसरे में से थ्री कर लें, हो गए एट। या अगर आप चाहें तो फोर फोर करें, या आप फर्स्ट केस स्टडी के थ्री क्वेश्चंस कर लें, सेकंड केस स्टडी के फाइव क्वेश्चंस कर लें, ठीक है, तो वो आपकी चॉइस है। अब केस स्टडी क्या होता है? केस स्टडी की मीनिंग कोई एक स्टोरी लिखी जाएगी। हम क्योंकि बात मैथमेटिक्स की कर रहे हैं तो न्यूमेरिक वैल्यू से रिलेटेड कोई एक स्टोरी आपके सिलेबस में जितने चैप्टर्स हैं उसी में से कोई एक लिख दिया जाएगा और उस स्टेटमेंट में से जो आपके तीन चार लाइन के स्टेटमेंट दिए जाएंगे न्यूमेरिक वैल्यू पर बेस्ड, उसी में से पांच क्वेश्चंस बना लिए जाएंगे और उन फाइव में से ही आपको जो दो फाइव फाइव के क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको एट क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। तो यह है आपका पूरा पेपर और इस पूरे पेपर को सॉल्व करने के लिए जो टाइम आपको मिलेगा वो 90 मिनट्स का मिलेगा, 90 मिनट्स का टाइम मिलेगा। तो अब 40 क्वेश्चंस 90 मिनट्स, जरा देखो 40 क्वेश्चंस 90 मिनट्स, तो मीनिंग जो एवरेज आपको मिलेगा वह एक क्वेश्चन के लिए 2 मिनट्स अप्रॉक्स मिलेगा। इसमें आपको कर लेना चाहिए। मैंने 2 मिनट्स ही क्यों लिया, 10 मिनट तो एक्सेस हो गए भाई, सर्कल भी तो डार्क करोगे, जो फोर ऑप्शंस दिए जाएंगे उससे ट्रिक भी तो करोगे, उसमें भी तो टाइम कुछ लगेगा। और 10 मिनट्स को आप इग्नोर करो इसलिए क्योंकि क्वेश्चन पढ़ोगे भी तो, ठीक है, तो वह 10 मिनट्स हम एवरेज आपको 2 मिनट्स मिलेंगे। अगर आप किसी एक क्वेश्चन को जल्दी कर लेते हैं तो एवरेज किसी एक क्वेश्चन में 1 मिनट अधिक मिल जाएगा। तो एवरेज की बात अगर करते हैं तो 2 मिनट से मिलेंगे आपको। बच्चों 2 मिनट में अगर हम कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं और क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है तो इसके लिए हमें अच्छे प्रैक्टिस की जरूरत है। जो क्वेश्चन इजी होगा उसके लिए तो ठीक है, लेकिन जो क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होगा तो उसके लिए हमें पहले से अच्छी प्रिपरेशन की जरूरत है, क्योंकि हम तभी उस क्वेश्चन को 2 मिनट के अंदर सॉल्व कर सकते हैं जब हम उस क्वेश्चन को एक दो बार पहले सॉल्व कर चुके हैं। हमें सोचना ना पड़े कि उस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना कैसे है, हमें सोचना ना पड़े, उसकी हम कई बार प्रैक्टिस कर चुके हों, फार्मूला हमें लर्न हो, कौन सा फार्मूला इसकी लगा, लगाना चाहिए, ये हमें पैटर्न पता हो, प्रोसेस पता हो, तभी हम इजीली 2 मिनट के अंदर उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। केस स्टडी के क्वेश्चंस भी आपको प्रैक्टिस कर लेने चाहिए कि एक क्वेश्चन कोई दिया गया उस पर बेस्ड अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यह है आपका पेपर पैटर्न। और अगर आप इस पैटर्न के अकॉर्डिंगली प्रिपरेशन करते हैं तो प्रिपरेशन आपका करना बहुत ही ईजी हो जाएगा। आप इजीली अच्छे मार्क्स पा सकते हैं, क्योंकि इससे अच्छा चांस आपको अच्छे मार्क्स पाने के लिए नहीं मिलेगा। ठीक है, क्योंकि कंपैरेटिवली पेपर जो मिलेगा वो इस तरह से मिलेगा कि आप मार्क्स पा सकें। आप प्रैक्टिस अच्छी कर लें, आप पूरे के पूरे मार्क्स पा सकते हैं एग्जाम।